नमस्कार, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं Competitive Science में एक और महत्वपूर्ण लेक्चर को, और आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक को जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, that is about SRINIVASA RAMANUJAN। Friends, Competitive Science में हम general science, environment, science and technology के उन सेगमेंट को कवर करने का प्रयास करते हैं, और ये Competitive Science में हम कोशिश करते हैं कि आपको ज्यादा बेहतर से बेहतर कुछ निमोनिक्स, कुछ ट्रिक्स, कुछ मोटिवेशन, कुछ फैक्ट्स और एग्जाम रिलेटेड हर वो कंटेंट मिले जो आपके लिए स्कोरिंग हो, आपके लिए हेल्पफुल हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को Competitive Science में। The person, the man who knew infinity, the renowned Indian scientist, the renowned Indian mathematician, SRINIVASA RAMANUJAN। इस सेशन को आज हम कवर करेंगे, जिसमें कि अगर आप CGPSC Mains exam दे रहे होंगे तो CGPSC का पेपर नंबर 4 पार्ट 2 में SRINIVASA RAMANUJAN का वहां पे ऑलरेडी सिलेबस में मेंशन किया गया है, तो ये एग्जाम में पास्ट ईयर में पूछा भी गया है। तो इसलिए हम इसको थोड़ा सा, हम बहुत सारे ऐसे कंटेंट को यहाँ पर इस सेशन में कवर करने का प्रयास करेंगे जो आपके एग्जाम्स के लिए, आ, जो है आपको रिटन पार्ट में भी काफी हेल्प करेगा। ठीक है, तो आइए समझते हैं। ठीक है, यथा शिखा मयूराणाम नागाणाम मणयो यथा तद वेदांग शास्त्राणाम गणितम मूर्धनिस्थितम। तो इसका मतलब यह है कि हम यहां पर बात करते हैं जिस प्रकार किसी मयूर या मोर के शिखर में उसकी कलगी होती है, जिस प्रकार किसी नाग के शिखर में मणि होती है, उसी प्रकार वेद शास्त्रों में ही सबसे जो मणि का काम करता है, जो उसके शिखर में होता है, वो है गणित या मैथमेटिक्स। पूरी दुनिया को, पूरे वर्ल्ड को हमने, भारत ने जीरो दिया, दशमलव दिया, और यदि ये जीरो और दशमलव हम नहीं देते तो शायद आज हमारी जो वैज्ञानिक प्रगति जिस शिखर पर है वो बिल्कुल नहीं पहुंच पाती। हम तारों के बीच की दूरी नहीं गणना कर पाते, हम सैटेलाइट नहीं लॉन्च कर पाते, हम समुद्र की गहराई को भी नहीं माप सकते। हम बहुत सारी ऐसी बातें जो हम आज साइंस में ये जो पॉसिबल है उन पॉसिबिलिटीज को हम बिल्कुल भी अचीव नहीं कर पाते अगर ये जीरो या दशमलव और ये सब चीजें नहीं होती तो। भारत का जो सांस्कृतिक, भारत का जो वैज्ञानिक विरासत है बहुत समृद्ध रहा। यहां पर आर्यभट्ट, वराहमिहिर, भास्कराचार्य, रामानुजन जैसे बड़े-बड़े और भी अनगिनत बड़े-बड़े साइंटिस्ट रहे, ब्रह्मगुप्त जैसे।
तो हम आज के सेशन में कवर करने वाले हैं श्रीनिवासन रामानुजन के बारे में। आइए समझते हैं उनकी पूरी जीवनी को। और जैसे कि यहां पर भारत सरकार के द्वारा एक इनिशिएटिव लिया गया था कि श्रीनिवासन रामानुजन के उनके अभूतपूर्व अभूतपूर्व और उल्लेखनीय काम के लिए उनके 125 वर्ष की जयंती पूरा होने पर वर्ष 2012 में प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने नेशनल मैथमेटिक्स डे के रूप में इस डे को सेलिब्रेट करने का जो है ये घोषणा किया। वो डे है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर। 22 दिसंबर को प्रतिवर्ष नेशनल मैथमेटिक्स डे सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, यहां पर श्रीनिवासन रामानुजन की जीवनी को हम पूरी तरह से कवर करेंगे क्योंकि ये आपके रिटर्न पार्ट में भी पूछा जाता है। ठीक है, तो आइए समझते हैं इस सेशन को, शुरुआत करते हैं। तो देखो, सबसे पहले रामानुजन साहब के बारे में, मैथमेटिशियन सर के बारे में यहां पर सबसे पहले यह समझना होगा इनका जो जीवन परिचय क्या है। ऑन ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर 1887 को तमिलनाडु के एक ब्राह्मण फैमिली में, एक तमिलनाडु के ब्राह्मण फैमिली में इनका जन्म हुआ था। ये स्थान था मद्रास प्रेसिडेंसी के मैसूर एरिया में स्थित इरोडो, इरोड नाम की एक जगह पर, जो तंजावुर डिस्ट्रिक्ट में है, तंजौर डिस्ट्रिक्ट में है। यहां पर यह बात क्लियर करनी होगी कि इस समय इनका जन्म हुआ 1887 में और वो बहुत ही अल्प आयु में 32 ईयर में ही उनका देहावसान हो गया था। लेकिन इस 32 वर्ष के अपने जीवन काल में इन्होंने इतना कुछ दुनिया को देकर वो चले गए कि जिसका आज भी हम उनके उस एहसान को नहीं चुका सकते, क्योंकि इनका जो कंट्रीब्यूशन है, इनका योगदान है, आगे हम सेशन में समझेंगे, बहुत बड़े लेवल पर हुआ है। ठीक है, यहां पर हम समझते हैं तो 32 वर्ष की उम्र में ही उनका जो है निधन हो गया। कहा जाता उनको टीबी हुआ था। इनके पिता का नाम जो है श्रीनिवास आयंगर था, इनकी माता का नाम है ना कोमलता मल था। ठीक है, इनकी एजुकेशन की बात करें तो वैसे तो ये क्या है, सिर्फ मैथ्स में ही रुचि लेते थे, सिर्फ मैथ्स ही पढ़ना उनको जो है सबसे ज्यादा रुचिकर होता था। तो रामानुजन की जो मैथ्स में विशेष रुचि के कारण बाकी सब्जेक्ट को ध्यान में ही नहीं देते थे और यहां पर हाई स्कूल तक की वो कक्षा में हमेशा फर्स्ट आते थे। और रामानुजन आपका जो जितना भी इनका जो काम होता था वो स्लेट और पट्टी में, यानी कि पुराने समय में स्लेट पेंसिल में जो लिखते थे उसी में करते थे, बाद में एक डायरी में उतार लेते थे। उनके इस अभूतपूर्व योगदान के लिए, उसको मैथ्स के सेक्टर में बहुत अच्छा योगदान के लिए शुरुआती समय में ही इनको स्कॉलरशिप मिलने लगी, लेकिन सिर्फ मैथ्स में ही इनको जो है रुचि थी, बाकी में नहीं थी, इस कारण वो स्कॉलरशिप रुक गई। ठीक है, उनकी, उनके बहुत सारी ऐसी कृतियां जो हैं आज भी रामानुजन डायरी के रूप में उपलब्ध है। और मद्रास रेसिड, मद्रास जो यूनिवर्सिटी है उनको जो है उनके द्वारा इनको स्कॉलरशिप जो मिल, मिल रही थी उसे रोक दिया गया था।
इनकी शादी हो गई, उसके बाद कहीं ना कहीं इनको अर्निंग यानी कि अपना जो है गुजारा करने के लिए कहीं ना नौकरी करने की जरूरत महसूस हुई। तो एन रामचंद्र राव जो वहां पर है ना इंडियन मैथमेटिकल सोसाइटी के मेंबर थे, उनके कांटेक्ट में आते हैं और उनके कांटेक्ट में आने पर उनको एक जॉब मिल जाती है जिसमें कि वो मैथ्स की कुछ कैलकुलेशंस वगैरह वो किया करते थे। तो 1911 में इंडियन मैथमेटिकल सोसाइटी के जर्नल में अपना पहला लेख प्रकाशित करने का मौका मिला। उसके बाद ये जो जर्नल में प्रकाशित जो लेख था इसको बाद में famous British mathematician G H Hardy के पास भेजा गया। जी एच हार्डी के पास भेजा गया और उसमें एक सौ वन ट्वेंटी थ्योरम्स भेजे उन्होंने। और इस थ्योरम्स को देखते ही प्रोफेसर है ना जी एच हार्डी बहुत इंप्रेस हुए, वो सीधा बुला लिए SRINIVASA RAMANUJAN को। और उसके बाद रामानुजन के कार्य से प्रभावित होकर 1914 में उनको इंग्लैंड से बुलावा मिला। फाइनली वो इंग्लैंड चले गए और इंग्लैंड जाने के बाद पहले London society, London royal society के वो मेंबर बन गए। और उसके बाद 1900, देखो इनके बाद थोड़ा समझना, यहां पर वो जब लंदन रॉयल सोसाइटी के जो मेंबर बन गए उसके बाद उनका योगदान प्रोफेसर हार्डी के साथ क्या है वो रिसर्च चल रहा था। ऐसा माना जाता है कि उनके गुरु जी एच हार्डी थे, हालांकि प्रोफेसर हार्डी को भी बहुत सारी चीजें वो सिखा के चले गए। ठीक है, ये बात आगे हम समझेंगे। तो उसके बाद चूंकि उनकी एजुकेशन, स्कूल एजुकेशन और कॉलेज एजुकेशन तो रुकी गई थी, है ना, वो आपको बता दें वो भारतीदासन यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आने वाले एक यूनिवर्सिटी में क्या है, एक जो है कॉलेज में एडमिशन लिए थे। बाद में वो पूरा नहीं कर पाए थे क्योंकि मैथ्स के सेक्टर में ही उनकी ज्यादा रुचि थी। उसके बाद ये जो इंग्लैंड चले गए थे, उसके बाद जो ग्रेजुएशन डिग्री पूरा नहीं हुआ था तो वहां पर ट्रिनिटी कॉलेज जो यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज के द्वारा उनको जो है बीएससी की डिग्री मिल गई। ठीक है, बीएससी की डिग्री मिली, बैचलर ऑफ साइंस की डिग्री मिली उनके रिसर्च पेपर के बेस पर। और इंग्लैंड में ही उन्होंने क्या है प्रोफेसर हार्डी के साथ क्या है 21 ऐसे रिसर्च पेपर पब्लिश किए। और 6 दिसंबर 1917 को कुछ, कुछ सोर्सेस में 1918 भी लिखा होता है, लंदन में रॉयल सोसाइटी के फेलो चुने गए, है ना, रॉयल सोसाइटी के मेंबर चुने गए। और 1919 को वापस वो भारत फिर से वापस लौट आए। लेकिन इस दौर में उन्होंने बहुत कुछ यहां पर आप देख रहे हैं कि 21 रिसर्च पेपर पब्लिश किए थे और बहुत सारे ऐसे योगदान जो है पूरी दुनिया को देकर गए थे। भारत आने पर उनका जो है बहुत जोर शोर से क्या स्वागत हुआ, क्योंकि ये इस समय हम ब्रिटिश इंडिया हुआ करते थे और ब्रिटिश इंडिया के दौर में किसी भी व्यक्ति को है ना यहाँ रॉयल सोसाइटी का मेंबर या ना फेलो चुना जाना एक बहुत बड़ा अचीवमेंट था। और ऐसा माना जाता है सबसे कम उम्र के और सबसे प्रथम रॉयल सोसाइटी के फेलो चुने वाले, चुने जाने वाले मैथमेटिशियन में रामानुजन का नाम गिना जाता है।
यहां पर आगे बात करेंगे कि इनका योगदान क्या है, गणित के सेक्टर में योगदान क्या है। इन इन कंट्रीब्यूशन को आपको एग्जाम में लिखना है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम तीन चार अलग अलग स्लाइड की मदद से इसे समझने का प्रयास करते हैं। जैसे सबसे पहले इनका योगदान था, वो अपने 32 साल के जीवन अवधि में इतना कुछ करके गए थे, बहुत सारे फॉर्मूलाज उन्होंने दिया था। वो ट्रिगोनोमेट्री, त्रिकोणमिति के सेक्टर में, बीजगणित अलजेब्रा के सेक्टर में, और भी यहां पर ज्योमेट्रिकल यानी कि ज्यामिति सेक्टर में भी बहुत सारे ऐसे योगदान वो देकर गए थे। बहुत सारे थ्योरम्स, बहुत सारे फॉर्मूलाज, रामानुजन नंबर्स जो बहुत बड़ा उनका कंट्रीब्यूशन माना जाता है। वो एक ऐसे पर्सन थे जिनको कहा जाता है कि पाई का मान, जैसे कि हम पाई का मान जैसे याद करते हैं three into one four one five nine two five five eight nine, इस प्रकार हम देखते हैं कि इनफाइनाइट तक ये क्या जानते थे, इस पाई के नंबर्स को जानते थे वो। ठीक है, हम यहां पर इन सभी बातों को यहां पर लिखेंगे। रामानुजन का पहला जो जीवन अवधि में था वो कहा जाता है कि कम से कम 3900 ऐसे इक्वेशंस और बहुत सारे आइडेंटिटीज को वो जानते थे, बहुत सारी सर्वसमिकाओं को वो जानते थे। उनका सबसे महत्वपूर्ण काम पाई की अनंत श्रेणी शामिल थी, वो पाई के वैल्यूज को इनफाइनाइट तक जानते थे। दैट्स वाई 1991 में एक, एक उन पर जो है बुक पब्लिश हुई थी, ठीक है, और 1991 में एक बुक पब्लिश हुई थी the man who knew infinity, और बाद में रिसेंट में एक मूवी भी आई थी, ठीक है, तो ये बात ध्यान रखना। नेक्स्ट वन, उन्होंने पाई के अंकों की गणना करने के लिए कई फॉर्मूला उन्होंने बताया और वो क्या है, ट्रेडिशनल जो मेथड से काफी अलग थे, ठीक है। तो पहला कंट्रीब्यूशन ये उन्होंने क्या है 3900 ऐसे रिजल्ट इक्वेशंस और आइडेंटिटीज या फिर सर्व समीकाएं उन्होंने बनाया था, संकलन किया था। वो पाई के वैल्यूज को इनफाइनाइट तक जानते थे, अनंत तक जानते थे। नेक्स्ट वन, दूसरा उनका कंट्रीब्यूशन था गेम थ्योरी। गेम थ्योरी एक ऐसा थ्योरी था जो पहली बार जो है रामानुजन सर ने दिया था, और रामानुजन सर ने यह बताया था कि बहुत सारे ऐसे चैलेंजिंग मैथमेटिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए उन्होंने जो सिद्धांत दिया उसे गेम थ्योरी या खेल सिद्धांत कहा जाता है। इस सिद्धांत की खास बात यह है, ये पूरी तरह से प्योरली एब्सोल्यूट तरीके से वो क्या अंतर्ज्ञान पर आधारित है, और अभी तक गणित के क्षेत्र में इसे बहुत सम्मान की दृष्टि से जाना जाता है। वो वेद, ज्ञान और इसमें आध्यात्म की बहुत सारी चीजों को भी इस मैथमेटिक्स से जोड़ लेते थे, ठीक है। ये बात याद रख लेना, इसीलिए मैंने शुरुआत में एक आप लोग को श्लोक बताया कि किसी भी वेद और शास्त्र का जब सबसे शिखर होता है वो गणित ही होता है, मैथमेटिक्स ही होता है, ठीक है। इसलिए हम इस चीज की महत्व को यहां पर समझ पा रहे हैं। तो दो दूसरी चीज समझ में आ गया, गेम थ्योरी जो पूरी तरह से क्या है, इंट्यूशन या फिर अंतर्ज्ञान पर आधारित था, इन्होंने ये दिया था। Next one, Ramanujan number. Ramanujan number क्या है? रामानुजन नंबर एक्चुअल में 1729 का क्या है, ये इसे रामानुजन नंबर कहा जाता है। और इस नंबर की खास बात यह है, इसे हार्डी रामानुजन नंबर भी कहा जाता है, हार्डी रामानुजन नंबर भी कहा जाता है। ये जब रामानुजन सर, सर जो है बेड पर थे, हॉस्पिटलाइज थे, तो उसको देखने के लिए renowned British mathematician professor G H Hardy उनको देखने आए थे, उनका हालचाल पूछने आए थे। तो वो जिस टैक्सी में आए थे उस टैक्सी का नंबर 1729 था। तो उन्होंने, प्रोफेसर हार्डी ने उनको शेयर किया कि मैं 1729 वाले टैक्सी के नंबर में विजिट करके आया हूं, इसकी क्या खास बात है। तो उन्होंने क्या कहा पता है? उन्होंने ये कहा, उन्होंने ये कहा कि यह सबसे ऐसी सबसे छोटी संख्या है जो अलग-अलग तरीके से दो घनों के योग के रूप में लिखा जा सकता है। घन मतलब क्यूब। यहां पर इस बात को समझना, this is the smallest number that can be written as the sum of two cubes in two different way. यह वो सबसे न्यूनतम संख्या है जो अलग-अलग तरीके से दो संख्याओं के क्यूब्स के एडिशन के, के रूप में लिखा जाता है। दो छोटी संख्या के घनों के योग के रूप में लिखा जा सकता है। नहीं समझे, यहां पर समझ लो, है ना। 1729 क्या है? रामानुजन नंबर है। जो 10 का क्यूब करेंगे तो क्या होगा? 10 का क्यूब करेंगे तो 1000 आएगा और 9 का क्यूब करेंगे तो 927 आएगा। दोनों को जोड़ने पर क्या प्राप्त हुआ आपको? 1729 प्राप्त हुआ। ठीक है। अच्छा, इसे फिर से एक और देखो, 12 का क्यूब करो, 12 का क्यूब करोगे तो 1728 हो गया और 1 का क्यूब करोगे तो 1 का क्यूब 1 ही आता है और इसको जोड़ने पर भी 1729 आता है। अच्छा, अब ये वही वो स्मॉलेस्ट नंबर है जिसे इस प्रकार लिखा जा सकता है, कोई और ऐसा नंबर नहीं है जिसे इस प्रकार लिखा जा सकता है। सबसे स्मॉलेस्ट नंबर भी है और दो अलग-अलग नंबर्स के क्यूब के एडिशन के बराबर होता है, दो अलग-अलग संख्याओं के घनों के योग के बराबर होता है 1729, और इसी को ही रामानुजन नंबर कहा जाता है, इसी को ही कहा जाता है हार्डी रामानुजन नंबर भी कहा जाता है। ठीक है, सम्मान के रूप में इसे हार्डी रामानुजन नंबर भी कह देते हैं। ठीक है, ये बात सबको समझ में आई। रामानुजन सर का ये सबसे बड़ा योगदान में से एक माना जाता है 1729। बहुत सारी ऐसी बातें थी जो इस नंबर्स की जो है इससे जो है आप इलाबोरेट कर सकते हैं, बहुत सारी ऐसे निष्कर्ष निकाल सकते हैं। ठीक है, ये बात आप लोगों को ध्यान रखनी है। तो ये तीसरा कंट्रीब्यूशन था। और चौथा और अंतिम कंट्रीब्यूशन क्या है, इस चीज को भी हम समझ लेते हैं। रामानुजन के बहुत सारे जो स्लेट पट्टी में वो लिखते थे, वो डायरी में भी उसको लिख देते थे। वो डायरी प्राप्त हुई थी जॉर्ज एंड्रयूज को, यो भी मैथमेटिशियन थे, जो ट्रिनिटी कॉलेज, ट्रिनिटी कॉलेज क्या है पता है? Trinity College University of Cambridge, जो वर्ल्ड की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी में से एक माना जाता है, टॉप 5 यूनिवर्सिटीज में हमेशा उसका नाम गिना जाता है, बड़े-बड़े रिसर्च पेपर पब्लिश होते हैं। तो उस ट्रिनिटी कॉलेज की लाइब्रेरी में उनको क्या मिला, ये, ये जो है उनको उनका जो है डायरी मिला। और उसके बाद रामानुजन की एक नोटबुक की उन्होंने खोज करने के बाद इसे बुक के रूप में पब्लिश किया था और उसमें बहुत सारी बातें थी।
रामानुजन सर के जो है जो कंट्रीब्यूशंस हैं इनको जरूर लिखना, ये एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल है। आप विकिपीडिया या दूसरे सोर्सेज पर जाकर इनके बारे में डिटेलिंग भी आप कर सकते हैं, लेकिन एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इतनी बातें भी लिखेंगे तो ये मोर देन सफिशिएंट है। इसमें याद रखना है हाइपर ज्योमेट्रिक सीरीज, हाइपर ज्यामिति श्रृंखला इनका कंट्रीब्यूशन था, है ना। रीमैन सीरीज, रोमन सीरीज नहीं भाई, रीमैन सीरीज है ये। तो रीमैन सीरीज का भी इन्होंने, इन्होंने ही दिया था concept. Elliptical integral, mock theta function, divergent series का जो है प्रिंसिपल, और मैथ्स के कम से कम क्या है जिसे हमने शुरुआत में 3900 कहा था, एग्जैक्टली बताएं तो 3884 ऐसे थ्योरम्स भी दिए थे उन्होंने, ठीक है, ऐसे थ्योरम्स भी दिए थे, प्रमेय दिए थे। इसके अलावा रामानुजन सम, इसके अलावा है ना लैंडाउ रामानुजन कांस्टेंट, रामानुजन कंजेक्चर, इसके बाद यहां पर बात करते हैं रामानुजन अभाज्य या रामानुजन प्राइम, ठीक है, Ramanujan Sato series, Ramanujan master theorem, है ना, हार्डी रामानुजन, है ना, एसिम्प्टोटिक फॉर्मूला। तो ये बहुत सारी ऐसे बातें थी जो, अ, रामानुजन सर जो है अपने इन जीवन काल में ये करके गए थे। इनके अभी भी बहुत सारे ऐसे थ्योरीज हैं, ऐसे थ्योरम्स हैं, ऐसे आइडेंटिटीज हैं, ऐसे बहुत सारे फॉर्मूला है जिस पर अभी भी शोध हो रहा है, रिसर्च हो रहा है। तो ये थे श्रीनिवासन रामानुजन जो 32 वर्ष में इतने अल्प आयु में ये सब करके गए थे और इनका योगदान अविस्मरणीय है, है ना। रामानुजन सर जो है, जैसे आपको मैंने शुरुआत में बताया, इनको जो है ये आधुनिक मैथमेटिशियंस में गिने जाते हैं, जैसे आर्यभट्ट, वराहमिहिर जैसे बड़े-बड़े मैथमेटिशियन, भास्कराचार्य, ब्रह्मगुप्त जैसे मैथमेटिशियन जो है प्राचीन काल के हैं। तो आधुनिक काल में जो मैथमेटिशियन जो रहे हैं उनमें रामानुजन का सर का नाम जो है शुमार है। अब Ramanujan day, every year Ramanujan day जिसे नेशनल मैथमेटिक्स डे के रूप में एवरी ईयर 22 ऑफ दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। नाउ मैं आप सबको रिक्वेस्ट करूंगा कि रामानुजन प्राइज क्या है आप मुझे बताइए, इसकी क्या एलिजिबिलिटी है बताइए, रामानुजन पुरस्कार किस लिए दिया जाता है, इसके लिए क्या शर्तें हैं, ये जरूर आप कमेंट बॉक्स में लिख के भेजिए क्योंकि एग्जाम के लिए ये हेल्पफुल है। ठीक है, आज के इस छोटे सेशन में हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीक में एक और इंपॉर्टेंट व्यक्तित्व को लेकर, वो भी मैथमेटिशियंस ही होंगे। तो अपकमिंग जो लेक्चर्स आएंगे उसमें हम पहले CGPSC mains paper number 4 part 2 के जितने भी मैथमेटिशियंस हैं उनको पहले कवर करेंगे। हम आर्यभट्ट, वराहमिहिर, भास्कराचार्य, इन ब्रह्मगुप्त, इन सभी चीजों को कवर करेंगे जो आपके लिए हेल्पफुल होगी। आ, मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी लोग चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आप चाहो तो ये सब कंटेंट को नोट कर सकते हो और ये आपके एग्जाम के लिए काफी हेल्पफुल हो सकती है, जो आपको मेंस में लिखने का के लिए आपको जो है इंपॉर्टेंट कंटेंट के रूप में उसे प्रस्तुत कर सकते हैं। ठीक है, तो आज के इस सेशन में हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में कुछ नए और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Thank you so much, have a nice day.